हेलो बच्चों, मैं हूं अजय सर, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में वेलकम है। आज हम क्लास सेवन से Exercise 9.2 के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे हमने लिया है first question, fill in the blanks. आपके बुक में जहाँ पे ब्लैंक स्पेस होगा वहाँ पे आप फिलअप कीजिएगा। मैं यहाँ पे सॉल्व करता हूँ इसको डायरेक्टली। तो आपका यहाँ पे फर्स्ट है two x plus three y into two z. आपको टू जेड का इनसे इंटू करके सिंप्लीफाई करके आंसर लाना रहेगा। तो जहाँ पे आपका स्पेस रहेगा ब्लैंक वहाँ पे आप फिलअप कर दीजिएगा। तो टू जेड का मल्टीप्लाई पहले टू एक्स से कर लेंगे, तो ये आपका two x into two z, plus का साइन है तो यहाँ पे प्लस। अब टू जेड का ही मल्टीप्लाई हम थ्री वाई से कर लेंगे, तो three y into two z. अब इनका जो आंसर आएगा उसको मैं यहाँ साइड में लिख रहा हूँ। नंबर का मल्टीप्लाई नंबर से और वेरिएबल का वेरिएबल से। टू का मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो आपका टू टू ज़ा हो जाएगा फोर। एक्स का जेड से करेंगे तो ये आपका एक्स जेड, प्लस का साइन है प्लस। यहाँ पर भी आप सेम प्रोसेस अप्लाई करेंगे, थ्री का मल्टीप्लाई आप टू से कर लें सिक्स, और वाई का जेड से तो ये आपका वाई जेड। तो ये आपका आंसर आ गया। जहाँ पे आपका स्पेस होगा वहाँ पे फिल कर लीजिए कर लीजिएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पे ए का इंटू करना रहेगा आपको twelve x plus x y से, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ए इंटू ट्वेल्व एक्स। अब ए का इंटू करेंगे एक्स वाई से भी, ए इंटू एक्स वाई। इसको सॉल्व करने के बाद जो आंसर आएगा उसको यहाँ पे लिखते हैं हम ए इंटू ट्वेल्व एक्स, तो ये आपका हो जाएगा twelve a x plus a का मल्टीप्लाई कर देंगे वाई जेड से, सॉरी एक्स वाई से, तो ये आपका हो जाएगा ए एक्स वाई। तो इसका आंसर ये आ गया। अब ये थर्ड वाला देख लेते हैं। तो माइनस एक्स का इंटू पहले करेंगे थ्री एक्स वाई से, देन यहाँ पे प्लस का साइन है, एक्चुअली ये माइनस इंटू प्लस मिलके ये माइनस हो जाएगा। तो अब ये x का इंटू किससे कर देंगे हम, वन अपॉन टू जेड से, माइनस एक्स का मल्टीप्लाई इस x से हो जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा minus three x square y, और ये आपका हो जाएगा minus one upon two x का मल्टीप्लाई जेड से करेंगे तो एक्स जेड। तो ये आपका आंसर आ गया। नेक्स्ट देख लेते हैं फोर्थ नंबर का, five upon two m minus six n into p square, means p square का इनसे मल्टीप्लाई करना है। पहले आप मल्टीप्लाई करेंगे five upon two m into p square, minus का साइन है माइनस। अब सिक्स एन का भी आपको इंटू करना रहेगा पी स्क्वायर से। तो देखिए यहाँ पे कुछ नंबर वगैरह तो है नहीं, ये एज इट इज़ रह जाएगा आपका फाइव अपॉन टू, एम का मल्टीप्लाई हो जाएगा एन स्क्वायर से, तो इनको साथ में लिखेंगे एम सॉरी पी स्क्वायर से, तो ये एम पी स्क्वायर माइनस ये आपका हो जाएगा सिक्स एन पी स्क्वायर, तो ये आपका आंसर आ गया। नेक्स्ट देखते हैं फिफ्थ नंबर का, वाई स्क्वायर का आपका मल्टीप्लाई करना रहेगा minus three x square y plus two z से, तो यहाँ पे आपका first minus three x square y into कर देंगे आप वाई स्क्वायर का, प्लस टू जेड में भी आपको इंटू करना रहेगा वाई स्क्वायर का। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, इसका आंसर यहाँ पे लिखते हैं। देखिए ये minus three x square as it is, y square का मल्टीप्लाई करेंगे वाई से तो ये आपका हो जाएगा वाई क्यूब, तो यहाँ पे आप लिखेंगे वाई क्यूब, या इसको रीड करते हैं y to the power three, ठीक है। अब यहाँ पे ये आपका plus two as it is y square z, तो ये आपका आंसर आ गया बच्चों। आइए अब लास्ट वाला देख लेते हैं, five x plus seven y square into minus z cube या z to the power three. तो फर्स्ट में आपका फाइव एक्स में इंटू करना है आपको माइनस जेड क्यूब का, then plus seven y square में भी आपको इंटू करना है माइनस जेड क्यूब का। इसका जो आंसर आएगा उसको यहाँ पे लिख लेते हैं। देखिए ये पॉजिटिव और ये निगेटिव है, तो प्लस साइन का मल्टीप्लाई माइनस साइन से होगा या माइनस का प्लस से, तो आंसर सर निगेटिव में आएगा। तो ये आपको हो जाएगा minus five x z cube. यहाँ पर भी ये प्लस इंटू माइनस होगा तो ये माइनस और ये आपका seven y square z cube. तो ये आपका आंसर आ गया बच्चों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आइए बच्चों सेकेंड क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सॉल्व द फॉलोइंग, ये कुछ क्वेश्चन है, इसको आपको सॉल्व करना है। तो इसमें से आपका फर्स्ट में है x y into seven plus eight x. आप क्या करना, एक्स वाई का पहले इंटू कर देना सेवन से, x y into seven plus, अब एक्स वाई का भी इंटू करेंगे हम एट एक्स से, x y into eight x. तो ये आप पहले नंबर को लिख लेना सेवन और ये आपका हो जाएगा एक्स वाई प्लस एक्स का इंटू हो जाएगा इस एक्स से, पहले आप नंबर लिखना एट, एक्स का इंटू एक्स से होगा तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर और ये वाई। तो ये आपका आंसर आ गया फर्स्ट का। अब आइए हम सेकंड भी देखते हैं वन बाय वन।
तो देखिए सेकेंड क्वेश्चन भी बहुत ही यहाँ पे सिंपल है। सेकेंड आपका है यहाँ पे three R square minus five S, यहाँ पे कुछ भी साइन नहीं है, मतलब वहाँ पे इंटू का साइन होता है बच्चों, तो ये आपका इंटू है two T square. Two T square का पहले इंटू थ्री आर स्क्वायर से करेंगे, then minus five S से। तो आइए कर लेते हैं three R square into two T square, यहाँ पे माइनस का साइन था तो minus five S into two T square. Number का मल्टीप्लाई नंबर से और वेरिएबल का वेरिएबल से करते हैं। थ्री का मल्टीप्लाई अब टू से कर लेंगे तो थ्री टू जा सिक्स और ये आपका R square T square minus five two ज़ा टेन और ये हो जाएगा एस टी स्क्वायर का आंसर आ गया। अब आइए थर्ड नंबर का जो क्वेश्चन देख लेते हैं, जो कि है आपका one upon two M into M cube plus three upon two N. तो आपका यहाँ पे थर्ड नंबर में है one upon two M into M cube plus three upon two N. One upon two M का पहले इंटू करेंगे एम क्यूब से, then three upon two N से। तो आइए कर लेते हैं। ये आपका one upon two M as it is into कर लेंगे पहले एम क्यूब से, then plus ये plus sign as it is. अब फिर से आपका वन अपॉन टू एम का मल्टीप्लाई करेंगे थ्री बाई टू एन से। तो यहाँ पे लिखेंगे one upon two M into three upon two N. Number का मल्टीप्लाई नंबर से करेंगे, वेरिएबल का वेरिएबल से। देखिए इसके साथ कुछ नंबर नहीं है तो ये आप one upon two as it is लिखेंगे। एम का मल्टीप्लाई होगा एम क्यूब से, तो ये आपका हो जाएगा M to the power four plus one का मल्टीप्लाई नंबर का मल्टीप्लाई नंबर से, वन का मल्टीप्लाई थ्री से, वन थ्री ज़ा थ्री, टू का मल्टीप्लाई इस टू से फोर, और एम का एन से करेंगे तो ये एम एन। आगे ये सिंप्लीफाई नहीं हो पाएगा, इसलिए यही ये आपका आंसर हो गया बच्चों। आइए अब हम देखते हैं यहाँ पे फोर्थ नंबर का। तो फोर्थ नंबर पे यहाँ पे काफ़ी इजी क्वेश्चन है। तो फोर्थ यहाँ पे है M S T into R cube minus S T. M S T का मल्टीप्लाई पहले आर क्यूब से करेंगे, then minus S T से।
M S T into R cube minus M S T into S T. तो ये अब यहाँ पे कोई भी जो वेरिएबल है वो सेम नहीं है, तो इनको आप साथ में लिख लेना। M S T R cube minus M as it is. इस एस का मल्टीप्लाई एस से करेंगे तो ये आपका एस स्क्वायर हो जाएगा और टी का मल्टीप्लाई टी से होगा तो ये आपका टी स्क्वायर हो जाएगा और यही लास्ट में आपका आंसर हो जाएगा बच्चों। अब आइए हम फिफ्थ नंबर का देख लेते हैं। तो फिफ्थ नंबर में यहाँ पे four upon three A into two B square plus one upon two C. First में हम क्या करेंगे, फोर अपॉन थ्री ए का मल्टीप्लाई टू बी स्क्वायर से करेंगे। तो यहाँ पे लिख लेंगे four upon three A into two B square plus then four upon three A का ही मल्टीप्लाई हम वन अपॉन टू सी से करेंगे। Four upon three A into one upon two C. Number का मल्टीप्लाई नंबर से और वेरिएबल का वेरिएबल से करना है। देखिए यहाँ पे कुछ नहीं है ना, तो सपोज कर लेना वन, ठीक है। मल्टीप्लाई करने के लिए तो फोर का मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो फोर टू ज़ा ये आपका हो जाएगा एट, थ्री का मल्टीप्लाई वन से तो ये आपका थ्री वन जा थ्री। अब ए का मल्टीप्लाई हम बी स्क्वायर से करेंगे तो ये आपका हो जाएगा ए बी स्क्वायर, ये हो गया। प्लस यहाँ पर भी नंबर का मल्टीप्लाई नंबर से और वेरिएबल का वेरिएबल से, फोर वन जा फोर, थ्री टू ज़ा सिक्स, ए इंटू सी मतलब ए सी, ठीक है। देखिए ये तो टू के टेबल में नहीं आएगा, नहीं कट पाएगा, बट टू फोर और जो सिक्स है वो टू के टेबल में आता है, टू टू ज़ा एंड टू थ्री ज़ा, तो इसका सिंप्लीफाइड फॉर्म हो जाएगा। यहीं पे लिख लेते हैं eight upon three A B square plus two upon three A C. तो ये आपका आंसर आ गया बच्चों, और ये चैप्टर भी आपका जो है कंप्लीट हो गया।